दोस्तो आज का ये वीडियो आप सभी छात्रों के लिए काफी इंपोर्टेंट है अगर आप भी ललित नगायन मितला विश्विद्दाले से गेरिजुएसन कर रहे हैं यानि बीए बीएसी बीकॉम और पार्ट वन के स्टुडेंट है और आपका सेसन 2022-25 है तो ये वीडियो खास कर आपके लिए ही है आपका एक्जाम कब से होगा ये आपको जनकारी दोंगा साथीं आप लोग पार्ट वन का गेस पेपर शिरी में कैसे ले सकते हैं आपको इस चैनल के दोरा गिववे किया जा रहा है आज ही के डेट में तो इस गिववे में आपको पार्टिसिपेट कैसे होना है और फिरी में आप लोग गेस पेपर कैसे ले सकते हैं आईए इसके बारे में सभी जनकारी आप लोगों को step by step देते हैं सबसे पहले नमबर ध्यान दिजिए आप लोग का जो इक्जाम है पार्ट वाले स्टुएंट का वो अप्रील माह में होने की उमीद बताई जा रही है तो अब इतना कम सब में आप लोग अपनी परिच्छा की तैयारी कैसे कर सकते हैं इसके लिए आपके मार्केट में रेखा परकासन का गेस पर आ चुका है जहां पर दोस्तों आपको BVI गेस कोश्चन एबं ब्यक यर का यानि प्रिवियस यर का कोश्चन जो कि पिछले बार कोश्चन पूछा गया है बार बार रिफीट किया जा रहा है वो से भी कोश्चन इबं BVI गेस कोश्चन और और भी कोश्चन इंक्लूड किये गया है जो कि पूछने की संभावना है इस वार तो आप लोग रेखा परकासन का गेस पर उठाएए जो भी BVI गेस कोश्चन है उसका अभी से आप तयारी करना चालू कर दिजिए लिखने का प्रैक्टिस पिछले वार किस पैटन से आपका कोश्चन आया था तो वो सभी आपको टेलिग्राम में PDF उपलब्द करा दिया गया है तो वहां से भी आप जाके ले सकते हैं और अब बात आते हैं आपको कि गिवब में पार्टिसिपेट कैसे होईएगा दोस्तो इस एजुक्रिशन पहल जरूर पहुचाईएगा और टेलिग्राम से जोइन कर लिजे और इस चैनल के बारे में क्या आपकी राय है वो नीचे कमेंट बाक्स में कर दिजे और दोस्तों गिवब में पार्टिसिवेट होने के लिए आपका कौन सा ओनर्स पेपर है ये कमेंट में मेंसन करना मत बुल कर दिजे अपने दोस्तों के साथ पहुचाना भी चालू कर दिजे लगभग जब तक 50 से 60 का कमेंट आएगा यानि एक सप्ता के अंदर आप लोग जितना भी कमेंट कर सकते हैं कर दिजे जो भी स्टुएंट का नाम आएगा उनके घर तक उनका सारा डेटेल लिया जाएग तो यह सब हो रहा है रिखा परकासन के दोरा तो आपको गृखा परकासन का गेस पेपर अपने मार्केट से भी ले सकते हैं जहां पे आपको प्रविएर के कोष्चन एबं बुभी आई केस्टी और दोस्तों इस बार जो भी कोष्चन पूछने की संभावना है यह सभी तो आप लोग एक बार विजिट करके चेक कर लीजे और आपको ये वीडियो कैसा लगा है चलूर कमेंट करके बताईएगा फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में धन्यबाद